हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं AMIT TALDA, आपका फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो CS Professional वाले बच्चे, ठीक है, Corporate Funding आ जाओ फटाफट। दिसंबर 22 का पेपर जो है उसमें जो भी आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आए हैं और जो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आए हैं वो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। और काफ़ी मैं इसमें आपको बताऊंगा कि क्या आपकी गलतियां हो रही हैं और कुछ टिप्स दूंगा वीडियो के आखिरी में कि जो जून 23 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जो रिपीटर्स हैं बेसिकली, और जो एग्रीगेट में फेल हो रहे हैं या 50 मार्क्स 55 मार्क्स क्रॉस नहीं कर पा रहे हैं, उनको क्या करना चाहिए, ठीक है। तो वीडियो पूरा आखिरी तक देख, देखना और क्वेश्चंस कैसे कवर करना है, क्योंकि काफ़ी बच्चे मुझसे कह रहे हैं न्यूमेरिकल थोड़े अलग आ गए थे, तो वो सब पे भी मैं, मेरा टेक क्या है मैं आपको वीडियो के आखिरी में बता दूंगा। तो फटाफट पहले वीडियो लाइक कर दो, ठीक है, कैलकुलेटर वगैरह उठा लो और मेरे साथ साथ फटाफट लेट्स कवर दिसंबर 22 पेपर, ठीक है, आ जाओ। इसका फाइल जो है, सजेस्टेड आंसर जो है ICSI का, ICSI का सजेस्टेड आंसर जो है वो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। सेपरेट CFL की फाइल है, ठीक है, आप वो प्रिंट करके बढ़िया अपने पास रखें, ठीक है, आपको अपने प्रिपरेशन में काफी हेल्प करेगा, ठीक है। Let's start. तो पहला पूरा जो क्वेश्चन आया था वो इस बार आया था न्यूमेरिकल, ठीक है, या केस स्टडी जो भी कहो। प्लेन क्वेश्चन एक भी नहीं आया था। फर्स्ट क्वेश्चन में 5 5 5 तीनों 15 मार्क का डायरेक्टली न्यूमेरिकल या केस स्टडी बेस्ड ही क्वेश्चन आया था, ठीक है। चलो one by one let's start, आ जाओ। क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन नंबर 1, तो ये क्वेश्चन है आपका MPBF, ठीक है, maximum permissible bank finance, Tandon committee. पहले भी इस टाइप के क्वेश्चंस आ चुके हैं, थोड़े से वर्डिंग्स इसमें ऐड हुए हैं, ठीक है, ऑलमोस्ट सिमिलर क्वेश्चन ही है, बहुत ज्यादा टफ या बहुत ज्यादा ऑड क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। तो देखो आपको अलग से एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट दिए हुए हैं, पूरे करंट लाइबिलिटीज करंट एसेट्स जिसका आपको काम है वो आपको अलग से छांट के दिए हैं, आपको कुछ आइडेंटिफाई करने की भी जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आपको अलग से ही दिए हैं कि करंट एसेट्स कितने हैं, करंट लाइबिलिटीज कितने हैं। फिर आपसे पूछा है YBL Limited has bank borrowings of 820 lakhs, जो कि दिख भी रहे हैं, करंट लाइबिलिटीज में ही उन्होंने लिया हुआ है bank borrowings of 820 lakhs which includes bill discounted with the bank, ठीक है, बिल डिस्काउंटिंग करके जो पैसा लेते हो वो भी बैंक बोरोइंग में इंक्लूडेड है, जो कि कोई दिक्कत नहीं है। अब सबसे बड़ी बात जो आपको पता होनी चाहिए इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कि जब हम MPBF लेते हैं उसके अंदर जब हम करंट लाइबिलिटीज लेते हैं उसमें बैंक बोरोइंग नहीं लेते। बस ये एक ही पॉइंट है जो इस टाइप के क्वेश्चन में आपको ध्यान देना होता है कि जो भी करंट लाइबिलिटीज आप ले रहे हो उसमें एग्जिस्टिंग जो भी बैंक बोरोइंग्स आपने ऑलरेडी ले रखी हैं वो इंक्लूड नहीं करनी है, ठीक है। बाकी पूरा क्वेश्चन काफी आसान है, ठीक है, आ जाओ। It wishes to avail loan on its working capital, ठीक है, और लोन लेना चाहती है company against the working capital and approaches your bank for financing while maintaining the minimum current ratio of 1.33 times. Calculate the MPBF as per the methodology suggested by Tandon Committee. Should the bank sanction the loan request or not? ठीक है, अब आपको ये पता होना चाहिए, इस टाइप का क्वेश्चन पहले भी आ चुका है एक बार और मैं यूट्यूब पे ऑलरेडी इसको पढ़ा भी चुका हूं कि ये 1.33 वाला जो रेशो होता है, ये जो मेथड नंबर 2 है उसमें ये आता है। मेथड 2 जो है वो 1.33 करंट रेशो के हिसाब से फॉर्मूला बनता है। ठीक है, तो आपको मेथड 2 के हिसाब से देखना है कि एमपीबीएफ कितना आता है और देखना है कि और एडिशनल लोन कंपनी एलिजिबल है या नहीं है, और लोन वो ले सकती है कि नहीं ले सकती है। एग्जिस्टिंग वाला बाद में हम उसको कंपेयर करके देखेंगे। ठीक है, अभी हम क्या निकाल रहे हैं, टोटलिटी में निकाल रहे हैं कि as per the current assets, as per the current liabilities वो कितना मैक्सिमम परमिसिबल बैंक फाइनेंस उसको मिलना चाहिए, और फिर करंटली कितना बैंक बोरोइंग ऑलरेडी ले चुका है बैंक कंपनी, उससे हम कंपेयर करेंगे और उससे पता चलेगा कि एडिशनल लोन बैंक दे सकती है या नहीं दे सकती है, कितना दे सकती है। ठीक है, तो सबसे पहले इसमें क्या था, आइडेंटिफाई करना था कि टंडन कमेटी का कौन सा मेथड यूज करना है। 1.33 टाइम्स ये जो रेशो होता है ये इंडिकेशन होता है कि मेथड नंबर 2 आपको फॉलो करना है। मेथड नंबर 2 आपको पता चल गया तो आपको मेथड नंबर 2 का फॉर्मूला पता होना चाहिए, बराबर। तो क्या फॉर्मूला है, 75% ऑफ करंट एसेट्स ब्रैकेट, ठीक है, और माइनस पूरा का पूरा करंट लाइबिलिटी, ठीक है, ये आता है एमपीबीएफ। चलो, और फिर जब उसके अंदर आप करंट लाइबिलिटी लोगे तो उसमें आपको बैंक बोरोइंग नहीं लेना है। ठीक है, लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले आप फॉर्मूला लिखो, ठीक है, आ जाओ, ठीक है, बोलो क्या फॉर्मूला है, बैंक बोरोइंग्स, ठीक है, बोलो 75% ऑफ करंट एसेट्स, टोटल मारो, कैलसी उठा लो, बोलो 650 प्लस 250 सारे करंट एसेट है, प्लस 75 प्लस 125 प्लस 150 प्लस 350, तो ये है 1600 लैक्स, 1600 लैक्स का 75% माइनस पूरे current liability excluding bank borrowings, तो मतलब ये दो ही आएंगे, ठीक है, ये आपको करंट लाइबिलिटी में नहीं लेना है। 200 प्लस 180 ये आता है 380, बोलो कितना आएगा, 75% ऑफ ये आएगा 1200 माइनस 380, तो ये आएगा 820। मतलब क्या मतलब होता है इसका कि एज अ होल, ठीक है, एज अ कंपनी वो 820 लैक्स का बैंक फाइनेंस ले सकते हैं क्यूमुलेटिवली, ठीक है। अभी तक मतलब एज ऑन डेट जो उनके करंट एसेट और करंट लाइबिलिटीज है उसके हिसाब से वो एमपीबीएफ कितना एलिजिबल है, 820 लैक्स। अब इसमें आपको कंपेयर करना होता है कि ऑलरेडी कितना बैंक बोरिंग वो ले चुकी है, तो वो एग्जैक्टली 820 लैक्स ही है, मतलब पूरा एमपीबीएफ यूटिलाइज हो चुका है। अब और एडिशनल एक रुपया भी वो कंपनी एलिजिबल नहीं है बोरो करने के लिए एज पर टंडन कमिटी, ठीक है। तो ये आपका आ गया एलिजिबल, ठीक है। तो इसमें आपको लिखना है existing bank borrowings are already 820 lakhs, ठीक है। So company has completely utilized the MPBF and hence the additional finance cannot be granted to the company by the bank, ठीक है। तो आपको फाइनल आंसर क्या पूछा था कि should the bank sanction the loan request, तो ये फाइनल आंसर आपको लिखना है no, the bank should not sanction the additional loan request as the MPBF has been completely utilized by the company. समझ में आ रहा है? तो बस इतना ही था, कुछ खास था ही नहीं, ठीक है। तो इसको आप टफ नहीं कह सकते हो, देख लो आंसर फटाफट, ठीक है। तो 1.33 के हिसाब से सेकेंड मेथड आती है। सेकेंड मेथड को वही दो फॉर्मूलेज आप कर सकते हो कि ये जो भी टोटल है उसमें से 25% माइनस कर लो करंट एसेट का, या डायरेक्टली करंट एसेट का 75% ले लो। तो मैंने पहला वाला फॉर्मूला लिया है, दोनों का आंसर सेम आता है, ठीक है। तो अपन ने ये वाला यूज किया है 75% ऑफ करंट एसेट्स, तो आता है 1200 minus current liability excluding bank borrowings, ठीक है। तो आपका एमपीबीएफ आएगा 820 लैक्स, ठीक है। और फिर आपको ये देखो फाइनल आंसर लिखना है, since YBL has already availed the MPBF and hence has reached the minimum current ratio of one is to one point three three, ठीक है। 1.33 ऑलरेडी उसका करंट रेशो आ गया है। अगर और वो बैंक बोरोइंग लेंगे तो क्या होगा, करंट रेशो और डिक्रीज होते जाएगा, समझ रहे हो। तो वो ऑलरेडी मिनिमम करंट रेशो पे ही है, क्योंकि एग्जैक्टली एमपीबीएफ भी 820 लैक्स आ रहा है और एग्जैक्टली उनके बैंक बोरोइंग्स भी एग्जिस्टिंग 820 ही है। तो अगर आप इस लेवल पे उनका करंट रेशो निकालोगे तो वो एग्जैक्टली 1.33 ही आएगा, समझ रहे हो। तो वो लेवल 2 के हिसाब से, मेथड 2 के हिसाब से ऑलरेडी 100% यूटिलाइजेशन कर चुके हैं एमपीबीएफ का। Hence the bank manager should not sanction the loan request of YBL limited. समझ रहे हो? सिंपल कैलकुलेशन है, सिंपल कंसेप्ट है, सिंपल फाइनल आंसर है। 5 मार्क का एक क्वेश्चन है, ठीक है। आराम से चार साढ़े चार मार्क आप ले सकते हो अगर आप प्रॉपरली स्टेप बाय स्टेप लिखोगे, 4 मार्क तो मिनिमम आपको मिलेंगे, ठीक है।
चलो, तो ये था फर्स्ट क्वेश्चन एमपीबीएफ, ऑलमोस्ट मैं कहूंगा सिमिलर क्वेश्चन है, ठीक है, ये नया क्वेश्चन नहीं है, ऑलमोस्ट सिमिलर क्वेश्चन आया हुआ है। चलो बढ़े आगे। अब ये एक नया क्वेश्चन आया है, ठीक है, इसको आप केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन कह सकते हो। ये नया क्वेश्चन है बट अनफॉर्चुनेटली ये एग्जीक्यूटिव लेवल का है, ठीक है, तो ये टफ बिल्कुल नहीं है और प्रोफेशनल एग्जीक्यूटिव पास होके ही आए हो तो आ, मतलब आ जाना चाहिए। इसकी थ्योरी तो आपको पता ही होगी, आपने ये अदर बोरिंग, अ, टूल्स में पढ़ा होगा, तो अगर आपको सिर्फ वो उसकी थ्योरी पता है, उसके लिमिट्स पता है, और ये लिमिट्स मेरी लिमिट्स फाइल में इंक्लूडेड भी है, तो बस आपको लिमिट पता है तो बस लिमिट में वो नंबर डाल के आपको कैलकुलेशन करना है। तो ये ऐसा भी नहीं है कि भाई आप सॉल्व ही ना कर पाओ, प्रोफेशनल लेवल का बच्चा ये सॉल्व ही ना कर पाए, इतना टफ नहीं था और इतना कोई अंदर अंदर की लिमिट भी नहीं थी। ये तो बहुत ही बेसिक, बहुत ही ऊपर ऊपर की लिमिट है जो आप एग्जीक्यूटिव लेवल पे भी कंपनी लॉ में पढ़ते हो, ठीक है। तो ये काई की लिमिट है, ये बोर्ड के पावर की लिमिट है कि बोर्ड के पास कितना पावर है लोन इन्वेस्टमेंट गारंटी देने का without the approval of shareholder, without the approval of shareholder board के पास मैक्सिमम कितना लोन इन्वेस्टमेंट गारंटी देने का राइट है। तो उसमें आप लिमिट पढ़ते हो कि 60% of the paid up share capital and free reserves and securities premium और 100% of free reserve and securities premium whichever is higher. तो ये बहुत ही बेसिक लिमिट है, ठीक है। तो बस इसी पे क्वेश्चन है। क्या पूछ रहा है क्वेश्चन, आइए समझते हैं। This, there is a proposal with the board of directors of Sun Limited to give loan of 250 lakhs to Mister Messrs Moon Limited. ठीक है, आप दूसरे कंपनी को लोन देना चाहते हो 250 लाख रुपीस का, ठीक है, कंपनी टू कंपनी ये लोन है, आप लोन दे रहे हो, इंटरकॉर्पोरेट लोन है। Following are the extract of financial statements of Sun Limited. Board of Directors seeks your advice with regard to loan limit with the board of Sun Limited can sanction pursuant to limits for the loan under section 186. ठीक है, 186 के हिसाब से बोर्ड के पास मैक्सिमम कितना पावर है लोन देने का, ये आपसे पूछा है। Based on your calculation, can the company give loan of 250 lakhs to Moon Limited? Suppose if it exceeds the limit, what option is available with Messrs Sun Limited? बोलो क्या ऑप्शन अवेलेबल होता है अगर आप लिमिट क्रॉस कर जाते हो, बोर्ड अपनी लिमिट क्रॉस कर जाती है तो क्या होता है? S R N G M. S R N G M लेके फिर तो कोई लिमिट होती नहीं है ना, शेयर होल्डर्स के लिए कोई अपर लिमिट तो है ही नहीं, वो जो लिमिट है वो तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की लिमिट है। तो अगर आप वो बोर्ड की लिमिट क्रॉस कर गए हो तो बस बोर्ड को क्या करना है, ईजीएम होल्ड करना है, और ईजीएम में एसआरएनजीएम अगर वो पास कर लेते हैं तो वो लिमिट के ऊपर भी लोन्स दे सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब पूरा देखो नंबर्स दिया है, ठीक है, नॉर्मल जैसे नंबर्स होते हैं सब नंबर्स दिए हुए हैं, आपको सारा देखो दिया हुआ है।
और सारे इन्वेस्टमेंट्स दिए हुए, ठीक है, लोन इन्वेस्टमेंट्स गारंटी सब दिए हुए हैं, ठीक है। तो बोलो क्या करना है, स्टार्ट कैसे करेंगे? हमको पहले चेक करना है कि बोर्ड की लिमिट कितनी है, बोर्ड कितना लोन गारंटी इन्वेस्टमेंट दे सकता है, पूरी लिमिट, ठीक है, क्यूमुलेटिव लिमिट होती है, तो क्यूमुलेटिव लिमिट कितनी है पहले वो निकालो। फिर जो existing already loan guarantee investments आप कर चुके हो वो माइनस करना पड़ेगा, और फिर देखना पड़ेगा और एडिशनल लिमिट अवेलेबल है क्या 250 लाख की, क्योंकि 250 लाख आपको और लोन देना है, तो वो 250 लाख ऐड करके ऐसा तो नहीं हो रहा कि वो लिमिट क्रॉस हो जा रही है, बस वो आपको चेक करना है। तो इसमें स्टेप बाय स्टेप कैलकुलेशंस होंगी। सबसे पहले स्टेप क्या है, लिमिट निकालो, परमिसिबल लिमिट कितना है, bank cumulatively as on a date कितना लोन गारंटी इन्वेस्टमेंट कर सकता है। फिर सेकंड, जो एग्जिस्टिंग लोन गारंटी इन्वेस्टमेंट आपने कर दिए हैं वो माइनस कर लो, उससे आपको पता चल जाएगा फाइनल आंसर कि 250 लाख का एडिशनल लोन दिया जा सकता है कि नहीं दिया जा सकता, ठीक है। तीन स्टेप्स हैं, आ जाओ। तो सबसे पहले हम बोलो क्या करेंगे, लिमिट निकालेंगे, Permissible limit under section 186 of Companies Act 2013। बोलो क्या लिमिट है, 60% of paid up share capital and free reserves and securities premium, ठीक है। सिक्योरिटीज प्रीमियम ऐड हो चुका था, अमेंडमेंट आपको पता ही होगा बहुत पहले हो चुका है। और 100% of free reserves and securities premium, ठीक है, which ever is higher. तो ये पूरा लिमिट है। अब इसमें बस एक चीज और आपको ध्यान देनी है, फ्री रिजर्व्स की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए। फ्री रिजर्व्स की अगर आपको डेफिनेशन पता है तो आप इनमें से कौन से फ्री रिजर्व्स में आते हैं कौन से नहीं आते हैं आपको आप पता कर सकते हो, ठीक है। सिक्योरिटीज प्रीमियम तो अलग से ही लेना है, general reserve yes free reserve होती है, रिटेन अर्निंग्स मतलब वही profit and loss surplus account ये भी आती है। अब आपने अगर फ्री रिजर्व की डेफिनेशन पढ़ी होंगी तो आपको स्पेसिफिकली पता होगा कि रिवैल्यूएशन रिजर्व फ्री रिजर्व नहीं होती है, डेफिनेशन से ही हटा दिया गया है। साफ साफ लिखा है कि रिवैल्यूएशन से जो भी रिजर्व क्रिएट होती है that can not be free reserve. तो ये बस आपको इग्नोर करना है, यहां आप गलती कर सकते हो, ठीक है। तो ये है, बोलो तो क्या आएगा, 60% ऑफ ऐड करते जाओ, पेड अप कैपिटल दिया है 250 लैक्स प्लस बोलो फ्री रिजर्व में जनरल रिजर्व आएगा 150 प्लस रिटेन अर्निंग आएगा 25 और प्लस आएगा सिक्योरिटीज प्रीमियम 200, ठीक है, ये आ गया। और 100% ऑफ 150 प्लस 25 प्लस 200, ठीक है, शेयर कैपिटल छोड़ के बाकी। तो बोलो कितना आएगा, निकालो। पहले ब्रैकेट में सॉल्व कर रहा हूं, 250 प्लस 150 प्लस 25 प्लस 200, ब्रैकेट का वैल्यू आ रहा है 625, उसका 60% तो वो आएगा 375 लैक्स और सेकेंड लिमिट निकालो, ब्रैकेट कितना है 150 प्लस 25 प्लस 200, वो भी इत्तेफाक से आ रहा है 375 लैक्स, ठीक है, विच एवर इज हायर, तो दैट इज 375 लैक्स। अब ध्यान देना, अब कुछ बच्चे क्या करेंगे, घाई गड़बड़ करेंगे, प्रोफेशनल में पहुंच गए हो भाई तुम लोग, घाई मत करो। 375 ये क्या है, काफी लोग डायरेक्ट फाइनल आंसर लिख देंगे, 375 है, टू सेवेंटी, टू फिफ्टी लाख का लोन मांग रहे हैं, दे सकते हैं, यस, ऐसा नहीं होता। ये लिमिट क्या है पहले इसका इंटरप्रिटेशन निकालो। ये क्यूमुलेटिव लिमिट है, एग्जिस्टिंग प्लस नया मिला के 375 आप दे सकते हो। तो पहले चेक करो आपने एग्जिस्टिंग कितने लोन इन्वेस्टमेंट गारंटी दे रखे हैं, वो सब इसमें से माइनस होंगे और फिर चेक करेंगे। आ रहा है समझ में? तो घाई मत करना। ये पहला स्टेप है, परमिसिबल लिमिट हमने निकाल ली। Second, existing loan guarantee investments कितने हैं बोलो। इन्वेस्टमेंट्स इन इक्विटी ये लेना है, डिबेंचर बॉन्ड्स ये भी इन्वेस्टमेंट्स ही होते हैं, एसेट साइड में है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज भी इन्वेस्टमेंट्स होती हैं, loan given to other companies, inter corporate deposits ये भी आते हैं, guarantees given to other company ये भी आते हैं। मतलब सारे जो आपके काम के नंबर्स हैं वही दिए हैं, पूरे एडअप कर लो। 50 प्लस 15 प्लस 25 प्लस 40 प्लस 120 प्लस 20, तो आपने टोटल 270 लाख के इन्वेस्टमेंट्स या गारंटी सिक्योरिटी लोन्स दिए हुए हैं, ठीक है। एग्जिस्टिंग कितने हैं, 270 लैक्स, ठीक है। तो अब न्यू या इसमें सीधे आप कंपेयर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो new loans that can be given by board, ठीक है, by board of directors without shareholders approval. तो लिमिट 375 की है, माइनस 270 यूज हो गई है, तो फ्रेश लोन्स कितने आप दे सकते हो without shareholders approval, 375 minus 270, that comes to 105 lakhs. लेकिन कंपनी कितना लोन देना चाहती है, 250 lakh, which is higher than 105। तो आंसर क्या आएगा, no, BOD can not give loan of 250 lakhs to Moon Limited, ठीक है, विदाउट शेयर होल्डर्स अप्रूवल, ठीक है। और फिर लास्ट में पूछा है कि अगर लिमिट एक्सीड हो रही है, जो कि इस केस में हो रही है, तो क्या ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है। तो वो फाइनल आंसर आपको लिखना है कि if BOD takes SR in GM, ठीक है, then they can give loan of 250 lakhs to Moon Limited. ठीक है, तो आपको ऐसा फाइनल आंसर लिखना है। ठीक है, लिख लो आप, खैर ये आंसर में दिया ही हुआ है, देख लेते हैं। ठीक है, आ जाओ। तो पहले पूरा वो 186 सेक्शन आपको लिखना है। ठीक है, तो ये सब दिया हुआ है। 186 सबसेक्शन 2 में लिमिट दी जाती है। ठीक है, लोन, गारंटी, सिक्योरिटी या जो भी इन्वेस्टमेंट्स आप कर रहे हो, ठीक है, कितना आप कर सकते हो, मतलब कितने से ज्यादा नहीं कर सकते हो, नॉट एक्सीडिंग, ठीक है, यहां लिखा हुआ है नो, नो, ठीक है, no company exceeding 60% of paid up share capital, free reserves and securities premium और 100% of free reserve plus securities premium, whichever is more, whichever is higher. ठीक है, तो बस ये आपको कैलकुलेट करनी है, और अगर ये लिमिट क्रॉस हो गई तो, तो बस वही लिखना है, एस आर इन जी एम आपको पास करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये लिमिट हमने कैलकुलेट कर ली 375 लैक्स, और फिर एग्जिस्टिंग जो है 270 वो आपको माइनस करना है। अब आप माइनस करके भी कंपेयर कर सकते हो, या एग्जिस्टिंग जो आपने दे रखे हैं और नया जो प्रपोज्ड है वो एड अप कर सकते हो, उससे भी चेक कर सकते हो लिमिट एक्सीड हो रही है कि नहीं, दोनों चलता है। जैसे 270 लाख के लोन इन्वेस्टमेंट गारंटी आप ऑलरेडी कर चुके हो, 270 प्लस प्रपोज्ड 250 तो वो हो जाता है 520। ठीक है, अगर आप ये 250 का लोन दे देते हो तो आपका total loan guarantee security investment कितना हो जाएगा, 520 लैक्स। पर बोर्ड कितना परमिसिबल है, सिर्फ 375। तो अगर आप 250 लाख का लोन दे दोगे तो 375 की लिमिट क्रॉस हो जाएगी और बोर्ड के पास उसका पावर नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से भी आप लिख सकते हो, अवेलेबल लिमिट निकाल के उसको 250 से भी कंपेयर कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो यहां फाइनल आंसर आपको लिखना है। However, Sun Limited can seek prior approval of members by way of SR in a GM and give loan to Moon Limited. ठीक है, क्योंकि एसआर पास करके फिर आप कितना भी लोन दे सकते हो, उसमें फिर कोई लॉ की अपर लिमिट नहीं है। ठीक है, सिंपल है। तो अगर आपको बस ये पता है, ये लिमिट अगर आपको पता होती, अगर आपको ये लिमिट पता है तो फिर आई थिंक काफी सिंपल क्वेश्चन है for a professional level student. और ये लिमिट बहुत ही बेसिक लिमिट है, अदर बोरोइंग टूल्स में आप ये पढ़ते ही हो। ठीक है, चलो, तो ये केस स्टडी टाइप क्वेश्चंस आया था। आगे बढ़ते हैं, आंसर आप लिख सकते हो, खैर मैं पूरा आपको फाइल ही दे रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आप लिख सकते हो। ठीक है, पॉज करके आप लिख लो। चलो भैया, अब एक ये और क्वेश्चन आया है जो सेम एग्जीक्यूटिव लेवल का है, आप पढ़ ही चुके होंगे, एग्जीक्यूटिव पास करके आप प्रोफेशनल में आए हो, तो ये बहुत इजी क्वेश्चन है। ठीक है, एग्जीक्यूटिव लेवल का क्वेश्चन है। यस, प्रोफेशनल वाले बच्चों के लिए थोड़ा अलग है बिकॉज मटेरियल में नहीं दिया है। ICSI का जो प्रोफेशनल का मॉड्यूल है उसमें नहीं दिया है, ठीक है। तो आई एग्री कि ये थोड़ा ऑफ बीट है, बट एग्जीक्यूटिव का ही है, आप ऑलरेडी पहले पढ़ चुके हो। ऑपरेटिंग साइकिल मेथड पे वर्किंग कैपिटल चैप्टर में, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में ऑलरेडी आपको इस टाइप के क्वेश्चंस थे, ठीक है। तो ये ऑपरेटिंग साइकिल मेथड पे the projected financial information of Bansiwala is as given below. Projected annual sale, आने वाले साल का प्रोजेक्टेड सेल दिया हुआ है 650 लाख। इसमें कैश कितना है, क्रेडिट कितना है दिया हुआ नहीं है, तो नॉर्मली हम क्या अज्यूम करते हैं, ऑल क्रेडिट सेल, ठीक है, पूरी सेल क्रेडिट पे है, ऐसा हम अज्यूम करते हैं। फिर इसमें प्रॉफिट कितना है वो भी दिया हुआ है, प्रॉफिट परसेंटेज है 25% लिखा ही हुआ है, ऑन सेल बेस दिया हुआ है, ऑन सेल 25% डायरेक्टली ये सेल का ही है। फिर आपको दिया है देखो ऑपरेटिंग साइकिल कि average credit period allowed to debtors, debtors को हमने कितना क्रेडिट दिया है 10 वीक्स, इससे आपको डेटर का अमाउंट निकालना है, वीक्स यानी जो ड्यूरेशन है इससे आपको अमाउंट निकालना है। Average credit period allowed by creditor 4 weeks, ठीक है, तो 4 वीक्स से आपको क्रेडिटर्स का अमाउंट निकालना है। फिर average stock holding in terms of sales requirement is 8 weeks, इससे आपको क्लोजिंग स्टॉक निकालना है और उसी से आपको करंट रेशो मिल जाएगा, उसी से आपको वर्किंग कैपिटल भी मिल जाएगा। सिर्फ 3 नंबर्स आपको निकालने हैं, आपको स्टॉक निकालना है, आपको डेटर्स निकालने हैं और आपको क्रेडिटर्स निकालने हैं। उसी से करंट एसेट आ जाते हैं, उसी से करंट लाइबिलिटी आ जाता है, तो उसी से वर्किंग कैपिटल भी कैलकुलेट हो जाएगा, उसी से करंट रेशो भी कैलकुलेट हो जाएगा। बहुत ही बेसिक लेवल का क्वेश्चन है। अब इसमें क्या ट्रिकीनेस है, ध्यान दो, मतलब क्या चीजें आपको पता होनी चाहिए कि जब मैं डेटर्स का अमाउंट निकालता हूं तो मुझे टोटल सेल लेना है, टोटल क्रेडिट सेल लेना है, मतलब उसमें प्रॉफिट लेना होता है, ठीक है, टोटल क्रेडिट सेल। अब कुछ दिया नहीं है कैश क्रेडिट के बारे में, तो मैं पूरी सेल क्या है क्रेडिट पे है ऐसा मान लूंगा, और डेटर के लिए जब मैं कैलकुलेशन करूंगा तो मैं पूरा 6,50,000 लूंगा, इसमें से मैं प्रॉफिट नहीं हटाऊंगा क्योंकि डेटर में भी प्रॉफिट होता है, डेटर्स में भी प्रॉफिट होता है, तो उसका जो बेस आप लेते हो उसमें भी प्रॉफिट आना ही चाहिए, सेम बेस, बेस मैच करना है। तो यहां पे टोटल क्रेडिट से लेते हैं, तो हम जब कैलकुलेशन करेंगे तो 6,50,000 का बेस लेंगे, उसमें से प्रॉफिट नहीं हटाएंगे। फिर क्रेडिटर्स, अब क्रेडिटर्स का बेस क्या होता है, purchase, credit purchases, credit purchases, ठीक है, वो दिया हुआ नहीं है, तो आपको क्या लेना होता है, सीओजीएस। क्रेडिट परचेसेस की जगह पे आपको क्या लेना होता है, सीओजीएस। और सीओजीएस कैसे निकलेगा, सेल में से अगर आप प्रॉफिट माइनस कर दोगे तो सीओजीएस आ जाएगा, सीओजीएस फिर आप बेस ले लोगे। तो क्रेडिटर्स की जब मैं कैलकुलेशन करूंगा तो मैं प्रॉफिट हटाऊंगा क्योंकि मुझे सीओजीएस का बेस लगेगा परचेसेस का, ठीक है। और फिर जब आप स्टॉक निकालते हो, स्टॉक में भी प्रॉफिट नहीं आता है, stock is valued at cost, तो स्टॉक का भी बेस क्या होता है, क्रेडिटर्स यानी परचेसेस, ठीक है, तो उसमें भी आपको प्रॉफिट हटाना है, आपको सीओजीएस लेना है, ठीक है। तो मैं आपको बेस लिख के दे रहा हूं कि डेटर्स में बेस होता है टोटल क्रेडिट सेल, क्रेडिटर्स में आपको बेस लेना है सीओजीएस और स्टॉक में भी आपको बेस लेना है सीओजीएस।
अब सीओजीएस जब जब लेना है तो सीओजीएस में प्रॉफिट हटाना पड़ता है, बस वो आपको ख्याल में रखना है। क्लियर है? और एक और चीज आपको ख्याल में रखनी है जो नॉर्मली क्वेश्चन में दी रहती है पर इसमें नहीं दी है, पर आप अज्यूम कर सकते हो 52 वीक्स इन ईयर, वीक्स में है ना, वीक्स वीक्स वीक्स, और साल में कितने वीक्स होते हैं? 52 वीक्स इन अ ईयर। ये नॉर्मली दिया रहता है, शायद ICSI आपको बताना भूल गया होगा, कोई बात नहीं है, 52 वीक्स इन अ ईयर सबको पता ही होता है। 12 मंथ्स इन अ ईयर, 365 डेज इन अ ईयर, 52 वीक्स इन अ ईयर, ये आपको नॉर्मल अजम्पशंस पता होने चाहिए। ठीक है, तो बस निकालो, बोलो भाई क्या करना है। पहले निकालना है डेटर्स। बोलो डेटर्स कैसे निकलेगा? साल भर का जो अमाउंट है, बोलो बेस क्या होता है डेटर्स का? टोटल क्रेडिट सेल, जो भी सेल है पूरी क्रेडिट सेल है ऐसा मैं मानूँगा, तो मेरा बेस आएगा 6,50,000। तो total annual credit sale divided by number of weeks in a year, इससे क्या निकलेगा? एक वीक का क्रेडिट सेल कितना है? I hope ट्वेल्थ मतलब वो एग्जीक्यूटिव में आपने ये सब पढ़ा होगा, आई एम जस्ट अज्यूमिंग। तो साल का क्रेडिट सेल है 6,50,000, इसको मैं 52 वीक से डिवाइड करूँगा तो इससे मुझे पता चलेगा कि एक वीक का क्रेडिट सेल कितना है। और डेटर्स को हमने कितना समय दिया है? दिया हुआ है 10 वीक्स, समझ रहे हो? तो 10 वीक्स के अमाउंट जितना डेटर होगा, एक वीक आपने निकाल लिया है तो बस इंटू 10 कर लो, तो ये आपको पता चल जाएगा कि डेटर्स का आउटस्टैंडिंग अमाउंट कितना होगा, क्लोजिंग डेटर कितना होगा। ठीक है, तो 6,50,000 डिवाइडेड बाय 52, that will come to 12,500। 12,500 क्या है? एक हफ्ते की क्रेडिट सेल, एक हफ्ते की क्रेडिट सेल आएगा 12,500, इंटू 10 करोगे तो आपको पता चलेगा कि मेरे डेटर्स आउटस्टैंडिंग कितने हैं, ये क्लोजिंग डेटर्स का अमाउंट आ जाएगा। फिर आता है स्टॉक, ठीक है, करंट एसेट्स में पहले ले रहा हूं। अब स्टॉक का बेस क्या होता है? सीओजीएस, ठीक है, तो सीओजीएस निकालो। सीओजीएस कैसे निकलता है? Sale minus profit, sale minus profit is equal to COGS. बचपन से आप पढ़ते आ रहे हो, तो सेल माइनस सीओजीएस कर लेंगे, डिवाइडेड बाय 52, तो क्या आ जाएगा? वीकली सीओजीएस, एक हफ्ते का सीओजीएस कितना है वो आ जाएगा। और मेरा स्टॉक कितने वीक्स का है? 8 वीक्स, देख लो 8 वीक्स का स्टॉक आप रखते हो, तो इंटू 8 कर लेंगे। बोलो 6,50,000 माइनस 25%, 4,87,500, ये आपका न्यूमरेटर आ गया। ये क्या है? ये सीओजीएस है, एनुअल सीओजीएस डिवाइडेड बाय 52, तो एक हफ्ते का सीओजीएस कितना है? 9375 इंटू 8, तो आपका स्टॉक कितना होगा क्लोजिंग? 75,000। तो यहीं पे मैं टोटल मार रहा हूं कि मेरे करंट एसेट्स कितने हैं? 2 लैक्स।
और फिर आप निकालो क्रेडिटर। बोलो क्रेडिटर के लिए क्या बेस आता है? सेम सीओजीएस। सीओजीएस कैसे आएगा? Sale minus profit divided by 52, तो ये एक वीक का आ जाएगा। और क्रेडिटर कितना समय आपको देता है? 4 वीक्स, ठीक है। बोलो 6,50,000 माइनस 25 सेम आएगा 487,500 डिवाइड बाय 52 सेम आएगा 9375 इंटू 4 लेना है अब, तो ये आएगा 37,500। तो ये आपके करंट लाइबिलिटीज हैं, ठीक है। Therefore current liability is equal to 37,500। तो करंट एसेट आ गए, करंट लाइबिलिटी आ गए, अब दोनों आंसर आप निकाल सकते हो। Therefore current ratio is equal to current asset upon current liability. Current ratio, current asset है 2 लाख, करंट लाइबिलिटी है 37,500, तो करंट रेशियो कितना आएगा बोलो? 5.33 टाइम्स, ठीक है, पहला आंसर। सेकंड वर्किंग कैपिटल क्या आएगा? Current asset minus current liability, तो वो आएगा 2 लाख माइनस 37,500, 162,500 है। सिंपल, अगर आपने एफएम पढ़ा हुआ है तो ये बहुत सिंपल है, ठीक है, ये एग्जीक्यूटिव लेवल का क्वेश्चन है। लिखो लिखो, चलो इसमें अब आपको दो आंसर दिए हुए हैं, ठीक है, दो आंसर दिए हुए हैं कि एक आंसर है कि भाई डेटर के लिए कुछ लोग फुल वैल्यू ले सकते हैं और डेटर के लिए कुछ लोग सिर्फ सीओजीएस भी ले सकते हैं, ठीक है, बट सीओजीएस का कोई लॉजिक ही नहीं है। डेटर्स में प्रॉफिट होता है तो मैं क्रेडिट सेल पूरा लूंगा, मैं प्रॉफिट क्यों माइनस करूंगा, ठीक है, उस पर कोई लॉजिक ही नहीं है। तो ये जो ऊपर वाला है ये मैं कट कर रहा हूं, ठीक है, ये वाला ट्रीटमेंट मेरे हिसाब से सही नहीं है और ऑल्टरनेटिव आंसर में अपना आंसर दिया हुआ है, ठीक है। तो मतलब डेटर्स का जो बेस है वो आप क्या लोगे, टोटल क्रेडिट सेल, मतलब उसमें प्रॉफिट इंक्लूड होगा। तो उसके हिसाब से देखो अपना परफेक्ट आंसर आ रहा है, 1,25,000 करंट एसेट्स आ रहा है और, सॉरी डेटर 1,25,000 आ रहा है, स्टॉक आ रहा है 75,000 और टोटल करंट एसेट आ रहा है 2 लाख, करंट लाइबिलिटी आ रहा है क्रेडिटर्स 37,500, तो आपका रेशियो आ रहा है 5.33 टाइम्स और आपका वर्किंग कैपिटल आ रहा है 1,62,500, ठीक है। ये अपना आंसर है जो आपके उसमें दिया हुआ है, सिंपल है, एग्जीक्यूटिव लेवल का है, ठीक है। तो ये हो गए हमारे तीन क्वेश्चंस जो आए थे। आगे बढ़ते हैं और क्या क्या आया है देखो, सब प्लेन क्वेश्चन है, ठीक है। प्लेन क्वेश्चन मैं इसमें समझाने वाला नहीं हूं, हम Case Studies पे ज्यादा फोकस करेंगे। इसमें से मेरे हिसाब से कोई भी केस स्टडी नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, ठीक है, सब में डायरेक्ट आंसर्स आपसे पूछे गए हैं।
इसमें भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कंडीशन ही पूछे हैं, ठीक है। मतलब स्ट्रक्चर आपको लगेगा ये तो केस स्टडी है, केस स्टडी नहीं है, डायरेक्ट प्लेन क्वेश्चन ही है वो, ठीक है। तो ऐसे भी क्वेश्चन होते हैं जो आपको लगेंगे कि केस स्टडीज हैं, बट एक्चुअली वो प्लेन क्वेश्चंस हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपसे, ठीक है। इसमें ये वाला देखो न्यूमेरिकल है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आया है, सीपी नॉर्मल क्वेश्चन है, पर ये थोड़ा अलग है बस। नॉर्मली क्या होता है, आपको इशू प्राइस दिया रहता है और आपको मतलब अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। इसमें आपको इशू प्राइस पूछी हुई है, ठीक है, ध्यान दो, इशू प्राइस पूछी हुई है, तो ये थोड़ा मेरे ख्याल से थोड़ा सा अलग है, है सिंपली पर थोड़ा अलग है। आइए पढ़ते हैं। A company issued CP having a face value of 5 lakh rupees, ठीक है, फेस वैल्यू सीपी जो रिडीम होगा 5 लाख रुपीस फॉर 90 डेज मैच्योरिटी, ठीक है, सीपी का टेनर है 90 days at an interest rate of 10% per annum of the issue price, ठीक है, लिखा ही है ऑफ द इशू प्राइस, मतलब इंटरेस्ट जो कैलकुलेट होगा उसका बेस क्या होगा, इशू प्राइस, फेस वैल्यू नहीं। फेस वैल्यू दिया है, फेस वैल्यू का ही बेस होता फिर तो बहुत इजी क्वेश्चन बन जाता, समझ रहे हो। तो बेस क्या है, इशू प्राइस है। इशू प्राइस का जो भी है 90 डेज का इंटरेस्ट आपको कैलकुलेट करना है और इशू प्राइस दिया ही नहीं है, मतलब ये रिवर्स क्वेश्चन है, ये रिवर्स क्वेश्चन है, ठीक है। Calculate this issue price assuming 365 days in a year. बोलो तो इसका नॉर्मल क्या फॉर्मूला होता है, इसका नॉर्मल फॉर्मूला होता है इशू प्राइस, मतलब अलग-अलग तरीके से आप लिख सकते हो या जैसा भी लिखो, issue price is equal to face value minus interest या डिस्काउंट जो भी कहो, ठीक है, ऐसा इसका फॉर्मूला होता है। अब हमको ये निकालना है, ठीक है, हमको इशू प्राइस निकालना है, फेस वैल्यू दिया हुआ है, इंटरेस्ट हम निकाल नहीं सकते क्योंकि वो इशू प्राइस पे है और इशू प्राइस दी हुई नहीं है, ठीक है, तो एक्स अज्यूम करके हम इसको इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। Let the issue price be x, ठीक है, फेस वैल्यू आपको दिया हुआ है 5 लाख रुपीस। बोलो इंटरेस्ट या डिस्काउंट कैसे निकालेंगे, इशू प्राइस पे निकलेगा, तो इशू प्राइस मल्टीप्लाइड बाय बोलो 10%, तो क्या होगा, ये तो साल भर का इंटरेस्ट आ जाएगा, इशू प्राइस इंटू 10%, तो ये क्या आएगा, साल भर का इंटरेस्ट। सीपी का ड्यूरेशन कितना है, साल भर का नहीं है, ठीक है, तो इंटू 90 डिवाइडेड बाय 365, बस सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। बोलो कैसे करेंगे, सॉल्व करो, तो 90 डिवाइडेड बाय 365 कर लो पहले, वो आता है 0.2465 इंटू 10%, तो आएगा 0.02465 या 66, ठीक है। और फिर क्या करेंगे, ये माइनस है उस साइड भेजेंगे तो प्लस हो जाएगा। अब यहां कुछ नहीं है तो क्या होता है, 1 होता है, ठीक है, तो वन एक्स प्लस, ठीक है, ये जो माइनस है इस साइड आके प्लस हो जाएगा 0.02466, राउंड ऑफ आपके ऊपर है, इज इक्वल टू 5 लैक्स।
ठीक है, ये x भी आएगा, सॉरी ये x, ठीक है, x है इसमें, तो बस वन प्लस ये जो भी है तो ये आएगा one point zero two four six six x is equal to five lakhs. Therefore x is equal to five lakhs divided by one point zero two four six six, बोलो कितना आएगा? तो ये आएगा four eighty seven nine six seven. Round off थोड़ा एक दो रुपए इधर उधर हो सकता है, ठीक है। तो ये आपका इशू प्राइस होगा। Therefore issue price is equal to four eighty seven nine sixty seven या नाइन सिक्सटी एट जो भी है, ठीक है, राउंड ऑफ आपके ऊपर है। तो सिंपल है कंसेप्ट अगर आपको पता है, ठीक है। काफी बच्चे मैं देखता हूं फॉर्मूले ही याद करने के पीछे पड़े रहते हैं, ठीक है। फॉर्मूला याद नहीं करना है सर, फॉर्मूले के लॉजिक पे जाना है कि क्वेश्चन कैसे भी आ सकता है आपको। तो अगर आपको ये कंसेप्ट पता है, ये जो कंसेप्ट है ये पता है और ये जो कंसेप्ट है ये पता है, तो आप सब कैलकुलेशंस खुद ही कर सकते हो, ठीक है। तो आप ये लिख लो फटाफट, पॉज करो और लिख लो। चलो बढ़ते हैं आगे, ठीक है। तो ये दिया हुआ है देखो, ठीक है, देखो यहाँ फॉर्मूला ऐसा दिया है, कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर सेम ही आता है, ठीक है। तो यहाँ अपना देखो four eighty seven nine sixty seven दिया ही है, nine sixty seven nine sixty eight, ठीक है। और लिखा भी है देखो, there may be little difference in the final answer due to consideration of the digits after decimal. तो मैंने जैसे चार या पांच डिजिट लिए ना, zero point two four six six, तो कुछ लोग टू फोर सेवन ले सकते हैं, कुछ लोग जीरो पॉइंट टू फाइव ले सकते हैं, तो हल्का डिफरेंस आएगा, ठीक है। इंस्टीट्यूट कंसिडर करता है उसको, तो आप टेंशन मत लेना कि सर ये भी काफ़ी बच्चे वही कहते हैं मुझे कि सर हमने चार का ये किया डेसिमल, इंस्टीट्यूट ने तीन लिया तो क्या होगा, दो लिया तो क्या होगा। कुछ नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। अगर आसपास आपका आंसर आ रहा है और अगर वो राउंडिंग ऑफ की वजह से आ रहा है तो इंस्टीट्यूट आपको मार्क्स दे देगा, ठीक है। तो ये लिखा हुआ है। चलो बढ़े आगे, सिंपल क्वेश्चन था, आगे बढ़ते हैं। फिर क्या पूछा है भैया, ठीक है, ये भी डायरेक्ट ही क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, सब डायरेक्ट ही क्वेश्चन हैं, कुछ खास इसमें आंसर ड्राफ्ट नहीं करने हैं, सब डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं। ये आ गया, ये है देखो केस स्टडी, ये थोड़ा अलग क्वेश्चन आ गया है और ये आई थिंक एलओडीआर पे है। एलओडीआर में से भी अब केस स्टडी आ रही है, पहले स्टार्टिंग स्टार्टिंग में नहीं आती थी, पर अब एलओडीआर में भी केस स्टडीज आ रही हैं, तो अच्छे से प्रिपेयर करें।
बोलो, ऑडिट कमेटी का ये क्वेश्चन है, पढ़ा होगा तो आएगा, नहीं पढ़ा होगा तो नहीं आएगा, ठीक है। तो ऑडिट कमेटी बेस्ड क्वेश्चन है, काफी इजी है। क्या कहता है पढ़ते हैं। Krishna limited is a listed company, मतलब एलओडीआर अप्लाई हो गया, and has 6 directors on its board, ठीक है, 6 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, out of which 4 directors are independent directors, 4 independent directors हैं उनके पास। Mister Raju is executive chairman, ठीक है, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है पूरे कंपनी के, and promoter of the company, and mister Pawan is the MD of the company, ठीक है, एक चेयरमैन एंड प्रमोटर है और एक एमडी है, ठीक है, अलग अलग लोग हैं। Pawan wants to become the chairman of the audit committee, ध्यान दो, पवन को चेयरमैन बनना है ऑडिट कमेटी का, और पवन कौन है, ऑलरेडी एमडी है। एमडी का मतलब क्या होता है, एमडी क्या होता है, क्या एमडी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होता है? नहीं, एमडी एक अपने आप में सेपरेट पोस्ट है ना, मतलब वो भी एक होल टाइम पर्सोनल है, मैनेजरियल पर्सोनल में ही आता है एमडी, ठीक है। तो ये कोई इंडिपेंडेंट डायरेक्टर नहीं है, ठीक है, तो ये एमडी है। Can he become chairman of the audit committee of Messrs Krishna Limited? Discuss the provisions relating to the composition of the audit committee in a listed company. ये तो प्लेन क्वेश्चन हो गया। Discuss the composition of the, ये तो हमने पूरा रिवीजन में कवर किया हुआ है, इसका पूरा मैंने टेबल बना के दिया था, सारे कमिटीज का पूरा हमने टेबल ऑलरेडी कवर किया हुआ था, ठीक है, तो ये उसी में से है। तो बोलो क्या पढ़ा है आपने ऑडिट कमेटी के बारे में, कि ऑडिट कमेटी में कितने मेंबर्स होने चाहिए, 3, ठीक है। उसमें आई थिंक वही कंफ्यूजिंग होता है एक्चुअली, मल्टीपल टाइम्स जब आप रिवाइज करते हो तब आपको ख्याल में आता है कौन सी कमेटी में क्या था। तो आई थिंक ऑडिट कमेटी का नॉर्मल था 2/3 जो डायरेक्टर्स हैं वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स होने चाहिए और जो चेयरमैन है वो भी इंडिपेंडेंट डायरेक्टर ही होना चाहिए, ठीक है। तो पहला आंसर क्या लिखेंगे कि चेयरपर्सन कौन बन सकता है, जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर हो। Pawan is not a independent director and hence mister Pawan can not become the chairman of the audit committee, ठीक है। और फिर कंपोजिशन बताओ, तो वही एटलीस्ट 3 डायरेक्टर्स होने चाहिए और 2/3 at least shall be independent director और chairperson shall be independent director, ठीक है। ये सब बहुत ही प्लेन क्वेश्चन है, बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है। देखो दिया हुआ है regulation 18, audit committee shall comprise of at least 3 directors, 2/3 shall be independent directors, and ये भी लिखना पड़ेगा, ठीक है। स्पेशल प्रोविजंस हैं ऑडिट कमेटी के, खैर ये कॉम्पोजिशन से ही रिलेटेड है, खैर लिख सकते हैं कि भाई वो सब फाइनेंशियली लिटरेट होने चाहिए और कम से कम एक मेंबर होना चाहिए जिसके पास अकाउंटिंग या फाइनेंशियल मैनेजमेंट रिलेटेड एक्सपर्टीज हो। याद आ रहा है, स्पेशल पॉइंट था ये, रिवीजन में कवर करवाया था मैंने कि ये सिर्फ ऑडिट कमेटी में आता है, स्पेशल पॉइंट है। और फिर आता है चेयरपर्सन कौन हो सकता है, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर। तो ये पूरा कॉम्पोजिशन के बारे में आपने लिख दिया और फिर आपने फाइनल आंसर लिख दिया, in view of above mister Pawan is MD can not become the chairperson of the chairman of the audit committee. Simple है, बहुत सिंपल है, ठीक है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, 5 मार्क का है तो इजी मार्क्स है। बाकी भी देखो सब डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं।
इसमें ये भी देखो कमेटी का ही क्वेश्चन है, ऑलरेडी सब हमने कवर किया हुआ था। स्टेक होल्डर रिलेशन कमेटी, उसका चेयरमैन, उसका कॉम्पोजिशन, उसके नंबर ऑफ मीटिंग, सब पूरा प्रॉपर टेबल मैंने ऑलरेडी रिवाइज कराया हुआ था यूट्यूब पे, तो डायरेक्ट उस पर ही क्वेश्चन आ चुका है। अमेंडमेंट पे भी देखो डायरेक्ट क्वेश्चन आया है, तो कोई केस स्टडी नहीं है इसमें। नैस्डैक ये रहा, ये एक केस स्टडी आई है, ये भी काफ़ी अलग केस स्टडी आई है, ये काफ़ी अलग केस स्टडी है, ठीक है। और ये आई थिंक चैप्टर 15 पे है, आईपीओ, रिक्वायरमेंट्स ऑफ आईपीओ। उसमें एक आपने इस पे आई थिंक थ्योरी क्वेश्चन पहले एक बार आ चुका है, प्रैक्टिकल आया है पहली बार, केस स्टडी क्वेश्चन आया है। ये आई थिंक क्वेश्चन आया है कि आईपीओ जब आप कर रहे हो, आप लिस्टिंग करवा रहे हो, लिस्टिंग होने वाली है आपकी, तो उसमें हम डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स पढ़ते हैं कि कुछ डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स होती हैं on listed company under PIT regulations. तो उसमें प्रमोटर डायरेक्टर, प्रमोटर डायरेक्टर पे, अ, अ, एक पीआईटी रेगुलेशन के तहत एक डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट आती है कि जो भी वो ट्रेड्स कर रहे हैं, जो भी वो ट्रेड्स कर रहे हैं, अगर वो ट्रेड एक वैल्यू से एक्सीड हो जाते हैं तो उनको वो ट्रेड्स का डिस्क्लोजर देना पड़ता है लिस्टेड कंपनी को, और लिस्टेड कंपनी को वो स्टॉक एक्सचेंज में फाइल करना होता है। तो बस ये उसी पे क्वेश्चन है। अब ये थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन क्यों बन गया, क्योंकि इसमें वैल्यू दी नहीं है, वैल्यू आपको निकालनी है और आपको वैल्यू निकाल के चेक करनी है कि वो उस लिमिट से एक्सीड हो रही है क्या। एक्सीड हो रही है तो ही वो डिस्क्लोजर मैंडेटरी है, अगर वो लिमिट के अंदर है ट्रेडेड वैल्यू तो फिर डिस्क्लोजर देने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा अलग क्वेश्चन है, बट फिर भी अगर आपको ओरिजिनल क्लॉज पता है, उसकी थ्योरी पता है, तो आई थिंक मैनेजेबल क्वेश्चन था ये, ठीक है। 5 मार्क्स आया है, आ जाइए। Mister Hulk the promoter of the company, ठीक है, promoter of the company has had acquired rupees one thousand, rupees, rupees नहीं आएगा, रुपीज कट कर दो, टाइपो एरर होगा, 1000 equity shares for a market price of 750 on 5th April and disposed of यानी sold 500 equity shares on 25th April at 810. He further acquired 1350 shares on 10th May at a price of 790. सब ट्रेडिंग वगैरह दी हुई है। Explain in brief the provisions of PIT regulations with respect to the continual disclosure and timelines. ठीक है, Regula-, uh, uh, further advice with regard to disclosure by Mr. Hulk to the company and company to the stock exchange such that they are in compliance with the relevant provisions. ठीक है, तो ये PIT regulations पे क्वेश्चन है, चैप्टर 15 में आपको इसके बारे में दिया हुआ है। ठीक है, तो बेसिकली क्या है, ट्रेडेड वैल्यू देखते हैं। अब ट्रेडेड वैल्यू में आपको यह भी पता होना चाहिए कि परचेज और सेल जो होते हैं वो माइनस नहीं होते हैं, वो ऐड होते हैं। पूरी जो ट्रेडिंग होती है, परचेज भी ट्रेडिंग है, सेल भी ट्रेडिंग है, तो जितने भी परचेज सेल के सारे ट्रेड्स हैं सबको ऐड करके ट्रेडेड वैल्यू आपको निकालना होता है, ये आपको ध्यान देना है इसमें, ठीक है, नेट ऑफ नहीं करना है। तो इसमें लॉ क्या है, लॉ पहले मैं बता देता हूं। लॉ है कि एक क्वार्टर में, एक कैलेंडर क्वार्टर में अगर 10 लाख रुपीस से ज्यादा का आपका ट्रेडेड वैल्यू है, आप अगर प्रमोटर हो, डायरेक्टर हो या डेजिग्नेटेड एम्प्लॉय हो, जो जिस पे वो पीआईटी का जो आपका पॉलिसी है वो अप्लाई होता है, जो कोड है वो अप्लाई होता है, तो वो सब लोग कवर्ड हैं, उनको ये डिस्क्लोजर देना होता है जैसे ही 10 लाख का ट्रेडेड वैल्यू क्रॉस हो जाता है, ठीक है, जैसे ही 10 लाख का ट्रेडेड वैल्यू क्रॉस हो जाता है, अगर अप टू 10 लाख आपका ट्रेडेड वैल्यू चल रहा है तो आपको उन ट्रेड्स का डिस्क्लोजर नहीं देना है, but the moment you cross 10 lakh trades in a calendar quarter, तो फिर आपको कंटिन्यूअल फिर आपको हर ट्रेड का डिस्क्लोजर देते रहना है, ठीक है। तो आपको ये चेक करना है कि कब 10 लाख क्रॉस हो रहा है, हो रहा है नहीं हो रहा है, हो रहा है तो फिर कौन से ट्रेड के बाद हो रहा है, फिर उन सारे ट्रेड्स का और फ्यूचर के सारे ट्रेड्स का आपको डिस्क्लोजर देना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें पहले आपको पूरा लॉ लिखना है, फिर आपको एक टेबल बनाना है। बोलो टेबल क्या है, ट्रेडेड वैल्यू, ट्रेडेड वैल्यू का एक टेबल बनाना है। बोलो अब एक्विजिशन है, फिर डिस्पोजल है, फिर एक्विजिशन है, सब ट्रेडेड वैल्यू में काउंट होता है। बोलो सबसे पहला क्या था, 1000 शेयर्स एट 750, क्वांटिटी, प्राइस, वैल्यू और क्यूमुलेटिव वैल्यू भी ले लेते हैं, ठीक है। प्राइस है 750, तो ये कितना आएगा, 7,50,000, तो क्यूमुलेटिव भी उतना ही आएगा, 7,50,000। तो बोलो इस ट्रेड का डिस्क्लोजर देना पड़ेगा, नहीं देना पड़ेगा? क्या 10 लाख ट्रेडेड वैल्यू क्रॉस हुई है, नहीं हुई है, तो यहां आप लिख सकते हो डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट नो, इसको डिस्क्लोज करने की जरूरत नहीं क्योंकि अभी तक 10 लाख का ट्रेडेड वैल्यू क्रॉस नहीं हुआ है। फिर सेकंड ट्रेड जो हुआ है, अब तीनों ट्रेड्स आप देखो एक ही कैलेंडर क्वार्टर में, फिफ्थ अप्रैल, ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल, टेंथ में, सब एक ही कैलेंडर क्वार्टर में, समझ रहे हो? अप्रैल टू जून जो क्वार्टर होता है, तीनों डेट्स उसी में, तो हम उसको अक्यूमुलेट कर सकते हैं। फिर सेकंड जो है डिस्पोजल, तो वो हो रहा है 500 और वो आप डिस्पोज ऑफ कर रहे हो 810 पे, ठीक है। बोलो कितना ट्रेडेड वैल्यू है, 500 into 810, that comes to 4,05,000। अब इसको 10 लाख से कंपेयर नहीं करना है, क्यूमुलेटिव को कंपेयर करना है, ठीक है। तो क्यूमुलेटिव कैसे होगा, अभी तक का क्यूमुलेटिव प्लस ये वाला ऐड करो, अब देखो ये क्रॉस हो गया 11,55,000। अब क्योंकि आपका क्यूमुलेटिव ट्रेडेड वैल्यू एक्सीड कर गया 10 लाख, तो अब आपको ये ट्रेड से अब आगे हर ट्रेड आपको डिस्क्लोज करना पड़ेगा। The moment you cross 10 lakh traded value, वो जो ट्रेड से वो क्रॉस हो रहा है वो भी डिस्क्लोज करना है, और उसके बाद अब जितने भी आप ट्रेड्स करोगे उस कैलेंडर क्वार्टर में सारे ट्रेड्स आपको डिस्क्लोज करने पड़ेंगे। तो डिस्क्लोज करना है, यस। अब फिर सवाल उठता है कब करना है, तो टेबल में और लिख सकते हो व्हेन, तो उसका आता है 2 ट्रेडिंग डेज, कि जो प्रमोटर है उसको कंपनी को बताना है विद इन 2 ट्रेडिंग डेज, और फिर कंपनी को वो स्टॉक एक्सचेंज में फाइल करना है विद इन 2 ट्रेडिंग डेज। दोनों के पास दो-दो दिन होते हैं, ठीक है, तो 2 ट्रेडिंग डेज में आपको बताना है। फिर थर्ड, अब उसमें भी आएगा यस, ऑलरेडी 10 लाख क्रॉस हो गया, बोलो 1350 इंटू 790, ठीक है, बोलो 1350 इंटू 790, तो ये आएगा 10,66,500। फिर निकालो क्यूमुलेटिव प्लस 11,55,000, तो टोटल ट्रेडेड वैल्यू आ गई 22,21,500, ठीक है। तो ऑलरेडी आप 10 लाख क्रॉस कर गए हो तो यस आएगा, ठीक है। 2 ट्रेडिंग डेज में आपको अब ये डिस्क्लोज करना है, ठीक है। तो ये आप लिख लो, ये आप टेबल बना लो, चलो ठीक है, पॉज करो, आप बना लो, मैं आगे बढ़ता हूँ। तो अब आप आंसर देख सकते हो, ठीक है। तो इसमें पहले आपको पूरा लॉ लिखना है, लॉ काफ़ी है इसमें, ठीक है। तो ये आपको लिखना है, देखो provision related to compliance of provisions of continual disclosure for insider trading, ठीक है, कि लिस्टिंग के बाद, आईपीओ होने के बाद, लिस्टिंग के बाद अब ये सारे रेगुलेशंस आपको फॉलो करने होते हैं। तो ये 7 sub regulation 2 of PIT regulations, promoter, member of promoter group, designated person और डायरेक्टर, इन 4 लोगों पे रूल अप्लाई होता है, ठीक है, कि आपको 2 ट्रेडिंग डेज के अंदर बताना है, इफ कंडीशनल है, if the value of securities traded whether in one transaction और series of transaction over a calendar quarter aggregates to a traded value in excess of 10 lakh rupees. 10 lakh से ज्यादा का ट्रेडेड वैल्यू अगर आपका क्रॉस हो जाता है इन अ कैलेंडर क्वार्टर, तो आपको वो सारे ट्रेड्स का डिस्क्लोजर देना होता है विद इन 2 ट्रेडिंग डेज, ठीक है, to the company, to the company, ठीक है। और फिर जैसे ही ये इंफॉर्मेशन मिलेगी कंपनी को वो फाइल करनी है स्टॉक एक्सचेंज पे, ठीक है। Every company shall notify the particulars of such trading to the stock exchange within 2 trading days of the receipt of disclosure और on becoming aware of such information, ठीक है। तो ये लॉ हो गया जो आपके बुक में चैप्टर 15 के अंदर दिया हुआ है, ठीक है। और फिर ये पूरा आपको टेबल बनाना है जो मैंने आपको बनवा के दिया, 750, 4 लाख फाइव, और ये क्यूमुलेटिव यहाँ दिया नहीं है पर आपको वो भी निकालना चाहिए। और फिर देखो इन्होंने दिया है कि 25 अप्रैल का जो ट्रेड था डिस्पोजल वाला, उस ट्रेड से आपका 10 लाख क्रॉस हो गया, तो वो ट्रेड आपको डिस्क्लोज करना है, और उसके बाद जितने भी आप ट्रेड्स करोगे वो भी आपको डिस्क्लोज करना है, ठीक है। तो दिया है देखो, in the instant case since the aggregate traded value of the security has exceeded 10 lakh rupees on 25 April, 25 April का जो ट्रेड था सेकंड वाला उससे क्रॉस हुआ, तो वो आपको within 2 trading days from 25 April आपको डिस्क्लोज करना पड़ेगा। और फिर जो उसके बाद ट्रांजैक्शन हुआ मई 10 का, वो भी करना है, ठीक है। The incremental transaction on crosses the threshold of 10 lakh, Mister Hulk is required to make another disclosure within 2 trading days.
समझ में आ रहा है? तो आपको ये दोनों का डिस्क्लोजर देना है और कंपनी को जैसे ही ये डिस्क्लोजर रिसीव होगा इस प्रमोटर से, वहां से टू ट्रेडिंग डेज में स्टॉक एक्सचेंज में वो इंफॉर्मेशन देनी है। Company is required to disclose within two trading days of the receipt of disclosure or from becoming aware of such information. ठीक है, क्लियर है क्या? तो ये सारे Case Studies आ चुके हैं। ठीक है, चलो, तो ये आपका हो गया Case Studies and Numericals। ठीक है, तो टिप्स का मैं बता रहा हूं आपको कि अगर आप ध्यान दोगे, मेरे हिसाब से, मतलब मैं बहुत जजमेंट लेके बता रहा हूं कि मैं बोल रहा हूं एट द मैक्स 40 मार्क्स का ही आपका ऐसा पेपर है जो न्यूमेरिकल और केस स्टडी बेस्ड आता है, जिसके लिए आपको थोड़ा सेपरेट प्रिपरेशन करनी होती है। मिनिमम 60 मार्क्स का पेपर आपका प्लेन आता है, answer the question, short notes, direct questions, समझ रहे हो, मतलब देखे दिखाए क्वेश्चंस आते हैं। तो 60 मार्क्स पे मैं कह रहा हूं कि आप बहुत ज्यादा फोकस करो, क्योंकि उसमें आप कुछ भी नहीं बोल सकते। आप ये नहीं बोल सकते कि टफ आ गया, अरे ऐसा कुछ नहीं है, सब आपके मटेरियल से ही आ रहा है। अब आपको क्या करना है, आपको उसके मल्टीपल रिविजन्स करने हैं। जो प्रॉब्लम मैं देख रहा हूं बच्चों का वो ये है कि उनको पॉइंट्स रिकॉल नहीं हो रहे, क्योंकि सिलेबस ही बहुत वास्ट है। बहुत ही फेयर पॉइंट है कि यार सिलेबस बहुत वास्ट है तो भाई हमारा, हमको रिकॉल नहीं होता। इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि आप शॉर्ट नोट्स या जो डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चंस है ना, उसको पहले अलग करो और उसको मल्टीपल टाइम्स पढ़ो, सबको डिवाइड करो पॉइंट्स में, छोटे-छोटे इसको डाइजेस्ट करने के हिसाब से छोटे-छोटे पॉइंट्स में डिवाइड करो। आ रहा है कुछ समझ में? तो वो आप मल्टीपल टाइम्स पढ़ो, 4 बार, 5 बार, 6 बार, अलग से उसके नोट्स बनाओ भले, या आपके पास ऑलरेडी होंगे बना लो। सारे जो मैंने अभी तक रिविजन्स या जो कंटेंट फ्री का डाला हुआ है फंडिंग का, वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूं, आप अच्छे से उसको देख लो। पॉकेट बुक भी अवेलेबल है, हाल ही में मैंने लॉन्च की है फॉर जून 23, उसको भी आप यूज कर सकते हो मल्टीपल रिविजन्स के लिए। सिर्फ 250 रुपीज की है, 190 पेजेस का पॉकेट रिविजन बुक है, फटाफट जाओ ऑर्डर कर लो, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं। अच्छे से प्रिपेयर करो, उसको यूज कर सकते हैं फॉर मल्टीपल रिविजन्स। उस पर मैंने सब अच्छे से आपको दे दिया है, इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट्स, पास्ट के सारे Numericals, पास्ट के सारे Case Studies, सारे डेफिनेशन, सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सारे कॉम्प्लायंस कैलेंडर, सब आपको एक जगह दिया हुआ है। छोटी सी पॉकेट बुक है जो आप कहीं भी कैरी कर सकते हो, बहुत ही यूजफुल है। तो आप वो ले लो और फटाफट उसको पढ़ना स्टार्ट कर दो। उसके वजह से आपके 3-4 रिविजन्स हो जाएंगे, सारे लिमिट्स भी आपके उसमें कवर हो जाएंगे, लिमिट्स भी दिए हुए हैं।
एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिए हैं, प्रोसीजर दिया है, डॉक्यूमेंटेशन भी दिया है, सब कुछ दे दिया है और सिर्फ 190 पेजेस का वो छोटा सा पॉकेट बुक है। प्लीज फटाफट वो ऑर्डर करके उससे आप रिवीजन स्टार्ट कर दो। तो जिनको रिवीजन का इशू है, जिनको पॉइंट्स रिकॉल नहीं हो रहे हैं, क्योंकि देखो यार जब आपके 2-3 अटेम्प्ट हो जाते हैं बोरिंग हो जाता है, ठीक है। काफ़ी बच्चे मैं जानता हूं कि जो 50 प्लस स्कोर कर रहे हैं बट स्टिल फेल हो रहे हैं क्योंकि वो एग्रीगेट नहीं निकाल पा रहे हैं और फंडिंग में उनके 60 भी क्रॉस नहीं हो पा रहे हैं, तो वो बेचारे 45 से लेके 55 के रेंज में लटके हुए हैं। अब 50-55 स्कोर कम नहीं होता है फंडिंग में, बट एग्रीगेट नहीं निकल पा रही है, तो वो क्या है, बोर हो जाते हैं पढ़ पढ़ के, वही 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 पढ़ के बोर हो जाते हैं। ये बहुत बड़ा इशू है। तो इसीलिए कह रहा हूँ आप POCKET REVISION BOOK ले लो और उससे आप बढ़िया मल्टीपल रिविजन्स करते जाओ, शॉर्ट नोट्स उसमें से पढ़ते जाओ, मल्टीपल रिविजन्स आप करते जाओ। 60 मार्क्स का पेपर अगर आपने बहुत अच्छे से छोड़ा लिया, बहुत अच्छे से उसका एक्यूरेट आंसर आप लिख के आ गए, तो 35 टू 40 मार्क्स तो आपको वहीं से आ जाएंगे। मैं बता रहा हूँ, लोग क्या कर रहे हैं ना, एकदम क्रीम क्रीम इजी इजी पढ़ा पढ़ाया क्वेश्चन है उसमें भी नहीं स्कोर कर पा रहे। क्यों भाई? क्योंकि सिलेबस ज़्यादा है। अरे ऐसे थोड़ी होता है, जो पढ़ा हुआ है इजी है उसमें तो आपको मार्किंग ज़्यादा ही मिलनी चाहिए भाई। 5 का है तो भाई 4 3.5 तो मिलना चाहिए। अगर उसमें भी 5 में से 2 ही आप ले रहे हो तो भैया आपको फिर तो आप 40 45 के रेंज में ही आओगे ना। तो आप आइडेंटिफाई करो क्या आपके हाथ में है। अब न्यूमेरिकल एक आध ऑड आ रहा है वो आपके हाथ में नहीं है, केस स्टडी एक आध टफ आ रहा है आपके हाथ में नहीं है, नहीं है आपके हाथ में। कितना भी आप ये कर लो, 8-10 मार्क का कुछ ना कुछ आएगा, आपको 90 के भरोसे ही जाना है। 90 में से अब कैसे आपको स्कोरिंग बढ़ानी है, कैसे आपकी आंसर की क्वालिटी बढ़ानी है। काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे आते हैं जिसमें कोई रेगुलेशन नंबर नहीं डालना पड़ता। चलो केस स्टडी आ गई तो भाई रेगुलेशन नंबर कोट नहीं किया, आधा आधा करके मार्क्स कट होता है। पर जहां कंसेप्ट ड्रिवन क्वेश्चन है, काफ़ी कंसेप्ट ड्रिवन क्वेश्चंस आपको आते हैं जिसमें कोई सेक्शन नंबर नहीं है, कोई रेगुलेशन नंबर नहीं है, कुछ भी कोट करने की जरूरत नहीं है, कंसेप्ट है। कंसेप्ट अगर आप अच्छे से एक्यूरेटली लिख के आ गए तो मार्क्स क्यों कट होंगे भाई, समझ रहे हो? तो ऐसे क्वेश्चंस पे फोकस करो जो आप एक्यूरेटली लिख सकते हो, तो वहां आपको थोड़ी हायर मार्किंग मिलने के ज्यादा चांसेस हैं। और केस स्टडीज में थोड़ा मार्किंग कम जाएगा क्योंकि आप उतना एक्यूरेटली नहीं लिख के आ पाओगे। न्यूमेरिकल एक आध ऑफ बीट आ गया, पर न्यूमेरिकल भी एक ऐसा एरिया है जहां पे ज्यादा मार्किंग आप ले सकते हो। अगर कमर्शियल पेपर या जैसे इजी क्वेश्चन आ रहे हैं, एमपीबीएफ वाले क्वेश्चन आ रहे हैं, 5 में से 5 भी मिल सकते हैं, 5 में से 4 मिल सकते हैं। एवरेज मार्किंग से थोड़ा ज्यादा मार्किंग वाले जो क्वेश्चंस हैं उस पर मैं कह रहा हूं आप फोकस करो, बहुत ज्यादा राइटिंग प्रैक्टिस करो। अच्छा, मेरी राइटिंग प्रैक्टिस भी चल रही है टेलीग्राम पे, मैं मेरे TELEGRAM CHANNEL पे डेली दो क्वेश्चंस दे रहा हूँ राइटिंग प्रैक्टिस के, Corporate Funding के फॉर जून 23 एग्जाम्स, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। TELEGRAM CHANNEL फटाफट ज्वाइन कर लो, डेली मेरे साथ साथ दो क्वेश्चन लिख के देख लो, उससे भी आपकी काफ़ी हेल्प हो जाएगी, रिविजन भी हो जाएगी और आपको कितना रिकॉल हो रहा है, कितना आप पानी में हो, आपको पता चल जाएगा और धीरे धीरे फिर आप इंप्रूव करना स्टार्ट करोगे, ठीक है। तो वो भी आप कर लो। तो आई होप आप इस पर ध्यान देंगे, राइटिंग प्रैक्टिस मेरे साथ साथ कर लेंगे, पॉकेट बुक खरीद के फटाफट उससे रिवीजन स्टार्ट कर देंगे। मैं रिवीजन नोट्स ऑलरेडी दे चुका हूँ, मेरे वेबसाइट का भी लिंक मैं दे देता हूँ। फ्री नोट्स में मैंने अमेंडेड रिवीजन नोट्स ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है। तो आप उसको भी यूज़ करके प्रिंट करके बढ़िया अपनी पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप करते जाओ। और एक फुल सिलेबस टेस्ट भी मैं आपको दूँगा अप्रैल के, सॉरी मई के फर्स्ट वीक में, तो आप एक फुल पेपर भी अटेम्प्ट कर सकते हो with suggested answer, proper answer मैं आपको दूँगा, ठीक है। और भी कुछ रिवीजन वीडियोस आने वाले हैं, जो भी और इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं। देखो आईसीडीआर एलओडीआर में डाल चुका हूँ, आईसीडीआर एलओडीआर में जो भी अमेंडमेंट्स हैं, एडिशंस हुए हैं, वो आपको अलग से अमेंडमेंट वीडियोस में मिल जाएँगे, तो उसकी आप टेंशन छोड़ दो मेरे ऊपर। तो आईसीडीआर एलओडीआर ऑलमोस्ट सेम है, कुछ खास चेंजेस नहीं है, अच्छे से तीन तीन चार चार पाँच पाँच घंटे के वीडियोस डले हुए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, अगर आपने नहीं देखे हैं तो अभी आप देख लो। पास्ट के सारे न्यूमेरिकल, पास्ट के सारे केस स्टडीज सब पढ़ाए हुए हैं। अब इसके आगे जो और चैप्टर्स हैं या जो इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट्स हैं वो मैं आपको इस अटेम्प्ट में रिवाइज कराने वाला हूं। तो एक एक करके मैं या तो चैप्टर के वीडियोस डाल दूँगा या तो जो इंपॉर्टेंट मेरे को लगेंगे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट्स की रिवीजन, छोटे छोटे वीडियोस, एक घंटे दो घंटे के वीडियोस मैं बीच बीच में डालते रहूंगा, जो आपको हेल्प करेगा मल्टीपल रिविजन्स में, ठीक है। तो thank you so much for watching the video, do like the video, do subscribe my channel for more such videos, और कमेंट करके बताओ आपको क्या चीज़ें परेशान कर रही हैं, क्या टॉपिक्स में आपको हेल्प चाहिए, ठीक है। आप जो भी आपके डाउट्स हैं या प्रिपरेशन रिलेटेड आपको गाइडेंस चाहिए, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपको आंसर करने की या उस पर वीडियो बना के गाइड करने की कोशिश करूंगा। Thank you so much.